लो फ्रेंड कैसी हो आप I hope आप भड़ियाओंगे जैमा टैरो में आपका स्वागत है जैमा टैरो आपका अपना टैरो फ्रेंड्स आज की जन्मेर डीडिंग का टोपिक है आपके परसन आपको अर्जेंटली क्या कहना चाते हैं जी हां करंट फिलिंग की तो रीडिंग हम हम आपको निशा डालते ही है आज मैं निया टोपिक लेकि आई हूं आपके लिए कि आपके परसन अर्जेंटली आपको क्या कहना चाते हैं उनके लब मैसेज रोमैंटिक मैसेज निकाल लेंगे यह जो रीडिंग है ही शी सेम जेंडर सबके लिए है मैरीड और उर्मेरीड को जुरूर मिलेगी और एक साथ में मिलेगी प्यारी सी एडवाइज जो आपके लिए बेहर जुरूरी तो चलिए देखते हैं आज डिवाइन टैरो आपके लिए कौन से कार निकालते हैं पोजिटिव रहे हैं और रिडिंग देखिए देम्परस मेजरर काना का इस रानमर काना का लिए लिए पैंटिकल्स प्यारी से लिए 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 ल King of Swords Three of Swords Sorry, Three of Wands Ace of Cups देखते हैं, Bottom को उनसा है Bottom है Two of Swords तो वाइस यहाँ चारो राशिय है Earth Sign भी है Air Sign भी है Fire Sign भी है और Water Sign भी है 12 राशियों के कार्ड है और नंबर जो हो सकता है आपके लिए इंपोर्टेट हो 1, 3, 4 और 2 और 13 हो सकता है यह नंबर आपके लिए इंपोर्टेट हो आपके मेमरी में यह कहीं स्टोक हो आपने अपने परसन के साथ कुछ ऐसे लम्मे बताए हो जो आपके यादगीरी में हो तो चलिए देखते हैं आपके परसन आपके लिए क्या कहते हैं गाईस सबसे पहले उठाते हैं किंग ओफ सोर्स का कार्ट आपके जो परसन है छुपे रुस्तम है यह जल्दी कहीं अपनी फिलिंग नहीं बताते इस चीज को लेकर आप हमेशा रहते हो कि यह परसन मुझे फिलिंग नहीं बताता यह जो थोड़े हैं थोड़े से चुपी हुई बावनाई अपने अंदर रखते हैं जल्दी कहीं अपनी बात क्लियर नहीं करते थोड़े इगोस्टिक और अपने आप में रहने वाले इंसान है लेकिन आप से प्यार बहुत करते हैं वो जानते हैं कि आप उनका इंतजार करोगे रिष्टे में और आपका दिल बहुत अच्छा है हो सकता है कुछ लोगों में रिष्टे में family issue हो तो आपके परसन जो हैं वो pray करते हैं और रखते हैं कि वो पूरी कोशिश करते हैं कि आप मैं family को मना के फिर ही आप से चीज़े clear करूँ क्योंकि वो इसी चक्कर में दो चीज़ों मेटके हूँ हैं और confused रहते हैं आपके बगार alonis feel करते हैं उनका आपके बगार अब दिल नहीं लगता वो चाहते हैं कि आप life में उनके पास अब जल्दी आदे वो कहना चाहते हैं आपको कि वो आपसे marriage करना चाहते हैं आपको marriage material समझते हैं शादी के शादी के बाद उनको पता है कि आप बहुत सुंदर और रिष्टे को आगे तक ले जाने वाले person हो उनके साथ आपकी life अच्छी कटेगी लेकिन family, celebration वो सब चीजे चाहते हैं जो एक अच्छा उनसान चाहता है बले ही बाहर से दिखने से ये person थोड़ा ऐसा है emotional भी आपके साथ पूरे attach है दिल में उनके प्यार बहुत है लेकिन वो दिखा नहीं पाते उनका nature ही कुछ ऐसा है थोड़े ideal है अपने आप में है जैसे मैंने बताया लेकिन अंदर से आपको बहुत प्यार करते हैं और कहना चाहते हैं कि आप दिल के बहुत अच्छे हो और उनको ये भी कहना चाहते हैं कि आप इंतजार उनका काफी time तक करोगे अगर कोई issue रहेगा लेकिन वो person पूरी कोशिश करता है आपका और अपना रिष्टा अगर कोई issue है तो उसको clear करने के लिए वो इस रिष्टे को बढ़ाना चाहते हैं और नई शुरुआत करना चाहते हैं क्योंकि वो चाहते हैं कि चीजे आगे तक जाए अब उनका अपने आपके बगार मन नहीं लगता अलोनास फील करते हैं अकेला पान उनको कटकता है मैरिज तक जाना चाहते हैं आगे बीवी, सोरी फैमली, सेलिब्रेशन लोंग लाइफ तक आपके साथ लाइफ करना चाहते हैं लेकिन सिर्फ फैमली की वज़ा से इसलिए आपको कुछ भूल नहीं पाते बाते क्लियर नहीं कर पाते क्योंकि वो चाहते हैं कि अगर फैमली का इशू है तो फैमली को मैं इशू क्लियर करके ही आपके पास सीधा क्लियरली होके कोई डाउट ना रहे लेकिन ये परसन जो है बले ही बाहर से करूर है लेकिन अंदर से आपके लिए सही है थोड़े अपने आप में रहने वाले इगोस्टिक अडियल नेचर के हैं लेकिन दिल के बुरे नहीं इसलिए शायद आप इनका इंतजार कर रहे हो आपके लिए उन्होंने आपको एक गुड लुकिंग चार्मिंग और एक ऐसा परसन मानते हैं कहना चाते हैं कि आप बहुत सुंदर हो आप जहां भी जिसके भी साथ होगी उसकी किसमत बदल जाएगी तो ये थे आज के आपके रोमेंटिक और आपके परसन की तरफ से मैसेज रोमेंटिक और लवलिंग मैसेज अगर आपको ये रीडिंग पसंद आई हो तो प्लीज कीजिए लाइक, शेर, कमेंट और साथ में कीजिए मेरे चैनल को और सस्क्राइब जो बिल्कु फ्री है बेल आइकन प्रेस करना बिल्कु मत भूलिए योगि नेक्स्ट वीडियो का नोटिकेशन पहुंचेगा आपके फोन तक आज तक के लिए इतना ही मिलूंगी नेक्स टीडिंग में तब तक के लिए God bless you और जय माता दी